आप अपनी जरूरत के मुताबिक Atlantis मशीन के फीचर्स को सेट कर सकते हैं पाउडर की मात्रा बढ़ाने के लिए पहले Stop बटन तीन सेकंद्स दबाकर प्रोग्रामिन मोड में जाएं डिस्प्लेइ पर दिखेगा Premix 1 3.75 अब Canister 1 की ड्रिंक में पाउडर की मात्रा बढ़ाने के लिए कौफी बटन को दबाएं पाउडर की मात्रा कम करनी हो तो T का बटन दबाएं ये करने के बाद Half बटन जरूर दबाएं तभी आपकी Changes सेव के जाएंगे Canister 2 की ड्रिंक में यही करने के लिए पहले Programming Mode में जाएं अब Stop का बटन बार-बार दबाएं जब तक डिस्प्लेइ पर Premix 2 3.75 ना दिखें अब Same Process फॉलो कीजे हर कप में पाणी की मात्रा बढ़ने के लिए Stop बटन को 3 सेकंड तक दबाएंगे Programming Mode में जाएं अब Stop बटन को बार-बार दबाएंगे जब तक डिस्प्लेइ पर Water 1 ना दिखें ड्रिंक 1 में पानी बढ़ाने के लिए Coffee बटन दबाएं और पानी कम करने के लिए Tea बटन दबाएं Changes सेफ करने के लिए Half बटन जरूर दबाएं Drink 2 में पानी की मात्रा बदलने के लिए Programming Mode में जाएं अब बार-बार Stop बटन दबाएं जब तक डिस्प्लेइ पर Water 2 ना दिखें अब सेम प्रॉसेस फॉलो कीजिए पानी का टेंपरचर बदलने के लिए Stop बटन 3 सेकंद्स तक दबाएंगे Programming Mode में जाएं और कम करने के लिए T बटन दबाएं Changes सेफ करने के लिए Half बटन जरूर दबाएं याद रहे आपके सीवी समय हमसे संपर्क कर सकते हैं